Hello everybody, I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। And today we'll going to start you know a new concept, a new topic, that is our age structure और एज पिरामिड। ओके, सो हम देख रहे थे एक पॉपुलेशन की एट्रीब्यूट्स के बारे में, राइट। हमने नेटालिटी क्या होता है देखा था, मोर्टेलिटी देखा था, राइट। हमने देखा था पॉपुलेशन डेंसिटी किसको बोलते हैं, पॉपुलेशन डिस्पर्सन किस तरीके से होता है, राइट। तो आज हम एट उन्हीं एट्रीब्यूट्स एट्रीब्यूट्स में से एक और एट्रीब्यूट्स को पढ़ेंगे, that is our age structure और एज पिरामिड। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल है ये वाला कॉन्सेप्ट। आप शायद आप मे बी आप लोगों ने मतलब स्कूल, जब आप स्कूल्स में थे तभी आप लोगों ने पढ़े होंगे इसको, ठीक है। फिर भी हम यहाँ पर आ, उस वाले चीज़ को हम ब्रश अप करते हैं, ठीक है। देखिए <clears throat> एक अगर हम किसी पॉपुलेशन को, अगर हम कोई भी एक पॉपुलेशन को कंसिडर कर रहे हैं, राइट, तो ये तो जायज़ सी बात है, ऑब्वियस, राइट, ये तो ऑब्वियस है कि उस वाले पॉपुलेशन में बहुत सारे मतलब बहुत एज ग्रुप के आ, मतलब पॉपुलेशन को आप मिलेंगे, आप you can find you know different age group, right. तो हम अब इस पॉपुलेशन के एज ग्रुप को ब्रॉडली तीन कैटेगरी में डिवाइड करते, ओके, थ्री कैटेगरी में। एक को हम बोलते रिप्रोडक्टिव। रिप्रोडक्टिव मतलब वो वाले, वो एज के आ, आ, वो एज के इंडिविजुअल्स, ठीक है, जो रिप्रोडक्शन करने के लिए I mean fit है, ठीक है, रिप्रोडक्टिव के रिप्रोडक्टिव रिप्रोडक्टिवली एक्टिव बोल सकते हैं हम इनको, ठीक है ना। अब देखिए रिप्रोडक्टिव से एक्टिव जो आता है उसको हम बोलते हैं प्री, राइट। कोई भी चीज़ से, कोई भी चीज़ से अगर कोई, अगर कोई चीज़ किसी भी चीज़ से मतलब आगे को आए तो उसको हम बोलते हैं प्री, राइट। और जो पीछे को आए मतलब उसके बाद आए उसको हम बोलते हैं पोस्ट। तो वही है, यहाँ पर हमने रिप्रोडक्शन को कंसिडर किया तो प्री प्री रिप्रोडक्टिव बोल सकते हैं हम, और पोस्ट रिप्रोडक्टिव, ठीक है। क्योंकि देखो हम पॉपुलेशन यहाँ पर कंसिडर कर रहे हैं और ये पॉपुलेशन कोई भी हो सकता है, ये नहीं कि हम, हम, हम मतलब हमने मान लिया कि हम इंसान है तो फिर इंसान के हम सभी कुछ कंसिडर करने लगे, नहीं। अभी हम पॉपुलेशन इकोलॉजी कर रहे हैं, मतलब जो भी है पॉपुलेशन, जिस भी टाइप के पॉपुलेशन है, ठीक है। तो अगर आप ह्यूमन में बात करते हो, ठीक है, अगर आप ह्यूमन में देखते हो तो ये तीनों आपको ना, ये तीनों फेजेस इक्वल नज़र आएंगे, ठीक है ना, इक्वल इक्वल। पर आ, जो आपके आ, ये हमारे जो आपके कई सारे इंसेक्ट्स होते हैं, ठीक है, कई सारे इंसेक्ट्स होते हैं, कई सारे एनिमल्स भी होंगे, तो उनमें ये वेरी मतलब वेरी करता है, ठीक है। ये नहीं कि हाँ चलो इतना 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 सा, no, it varies from organism to organism. Insects insects में तो बहुत ही ज़्यादा, ठीक है ना। तो उसी चीज़ को हम यहाँ पर सीखेंगे आज। तो हम कंसिडर करेंगे प्री रिप्रोडक्टिव फेज को, ठीक है, पोस्ट रिप्रोडक्टिव फेज को और पोस्ट रिप्रोडक्टिव फेज को, ठीक है ना।
तो मेनली
ओके, तो मेनली अगर देखा जाए ना हमारे एज पिरामिड, एज पिरामिड भी आपके थ्री टाइप्स के, एज पिरामिड भी आपके थ्री टाइप्स के एज पिरामिड मिलेंगे आपको, ठीक है। चलो बना लेते हैं। एक वाले अ, मतलब पहले वाले को हम बोलेंगे एक्सपांडिंग, एक्सपांडिंग पॉपुलेशन, ठीक है, और दूसरे वाले होंगे हमारे stable population, and your last one is your diminishing,
ठीक है।
अब देखिए एज पिरामिड आपके तीन ही है, तीन टाइप के एज पिरामिड है। Age pyramid of expanding population, age pyramid of stable population, age pyramid of diminishing population, ठीक है। अब हमने इस एज पिरामिड को किस बेसिस पे बनाया है, मतलब किस बेसिस पे हम कंसिडर करते हैं, जो हमने अभी भी देखा यही पोस्ट, प्री, रिप्रोडक्टिव और पोस्ट, मतलब pre reproductive, post reproductive, pre reproductive, reproductive और post reproductive, pre reproductive period, reproductive period and post reproductive period, okay. <clears throat> तो एक्सपांडिंग, कोई भी पॉपुलेशन अगर एक्सपांड कर रहे हो, आप खुद ही सोचो, अगर आप बोले हो कोई पॉपुलेशन, कोई पॉपुलेशन एक्सपांड हो रहा है, दिन ब दिन बढ़ रहा है, तो क्या होगा आपके जो ये प्री रिप्रोडक्टिव, प्री रिप्रोडक्टिव क्या होंगे ये, आ, मतलब बहुत ही ज़्यादा, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा। उसके बाद आपके रिप्रोडक्टिव और उसके बाद आपके पोस्ट रिप्रोडक्टिव, ठीक है। तो ये कुछ हमें पिरामिड शेप का, पिरामिड शेप का आ, ये मिलता है हमें स्ट्रक्चर, राइट। तो हम इसको पिरामिड शेप्ड age structure भी बोल सकते हैं, ठीक है। पिरामिड शेप्ड age structure, देखो ये एक्सपांड हो रहा है ये पॉपुलेशन, ठीक है। अगर एक्सपांड हो रहा है कोई भी पॉपुलेशन, देखो आप कोई भी पॉपुलेशन एक्सपांड हो रहा है या तो होने वाला है, वो कौन, वो किस पर डिपेंड करता है? वो डिपेंड करता है आपके, अ, pre reproductive young people. Young people कितने हैं? यंग पीपल अगर ज़्यादा है उस पॉपुलेशन में तो ऑब्वियसली राइट, मतलब, अ, फ्यूचर में क्या होगा, वो बहुत ही बड़ी पॉपुलेशन बन जाएगी, राइट। तो इसीलिए आप बस इसको देख लो, दोनों को देखकर भी आप पता लग सक-, अ, पता लगा सकते हो कि हाँ ये कौन सा पॉपुलेशन है। मतलब पिरामिड तो दे दिया, ठीक है, पर क्वेश्चन आपसे पूछा कि ये स्टेबल पॉपुलेशन है, डिमिनाइजिंग पॉपुलेशन या तो एक्सपांडिंग पॉपुलेशन। तो आप देखो सोचो कि हाँ भाई यंग पॉपुलेशन ज़्यादा है तो सिंपल ये, ये है कि एक्सपांड हो रहा है पॉपुलेशन, राइट। इस तरीके से आप, आ, वो कर सकते हो, समझ सकते हो। और दूसरा है हमारा that is your stable population. Stable population में क्या होता है कि आपकी जो यंग जनरेशन मतलब, अ, प्री, अ, प्री रिप्रोडक्टिव, अ, एजेस और आपके रिप्रोडक्टिव एज क्या होंगे, अ, एकदम मतलब स्टेबल, काइंड ऑफ सिमिलर, ठीक है। और जो आपके ये, हम्म, दे, अ, सॉरी, ये पोस्ट रिप्रोडक्टिव बहुत ही कम, ठीक है, इनके कंपैरिजन में। तो हमें कुछ इस टाइप का, कुछ इस टाइप का एज पिरामिड को दे, अ, कुछ इस टाइप के एज पिरामिड हमें दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो हम इस वाले एज पिरामिड को बेल शेप्ड age structure भी बोल सकते हैं, ठीक है। बेल, क्योंकि बेल के तरह, घंटी की तरह दिख रहा है ना ये, तो इसलिए हम बोल सकते हैं बेल शेप्ड age structure, ठीक है। एक को हमने बोला, अ, एक को हमने बोल दिया था पिरामिड शेप्ड age structure और एक को हम बोल रहे हैं bell shaped age structure. Bell shaped age structure में क्या होता है कि आपके pre reproductive and reproductive individuals, या तो हम बोल सकते हैं, आ, मतलब ग्रुप, ठीक है ना, group of people, they are quite, आ, आ, मतलब they are quite, uh, same same, ठीक है। तो ये क्या दर्शाता है, ये, ये दर्शाता है आपका स्टेबल, स्टेबल पॉपुलेशन। क्योंकि अब देखो भाई प्री, प्री पॉपुलेशन, ए, मतलब प्री रिप्रोडक्टिव में जितने भी पॉपुलेशन है, ठीक है ना, ये कल को जाकर रिप्रोडक्टिव में बनेगा, राइट। तो इसीलिए इसको हम बोलेंगे एक स्टेबल पॉपुलेशन, ठीक है। अब डिमिनाइजिंग पॉपुलेशन मतलब डिमिनाइजिंग मतलब क्या, वो पॉपुलेशन अब एक्सटिंक्ट नहीं, एक्सटिंक्ट तो नहीं बोल सकते, पर हाँ घट रहा है, ठीक है, इस तरीके से हम बोल सकते हैं। डिमि-, अ, डिमिनाइजिंग मतलब it's, uh, dying of, ठीक है, मतलब दिन ब दिन घटते ही जा रहा है, इस प्रकार से आप, इस प्रकार से आप याद कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि आपके पोस्ट रिप्रोडक्टिव, प्री रिप्रोडक्टिव ना बहुत ही कम और आपके रिप्रोडक्टिव फेज ज़्यादा होता है, उसके बाद पोस्ट रिप्रोडक्टिव फेज कम होता है। देखिए अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि आपको कुछ इस तरीके का, कुछ इस तरीके का आपको मतलब एज पिरामिड एक, सॉरी age structure एक ग्राफ मिल रहा है, राइट आपको। ये क्या है, ये this is your किसके जैसा लग रहा है, फ्लावर वास के जैसा लग रहा है ना, लोटा के तरह। तो हम इसको urn, urn shaped age pyramid बोल सकता है, urn shaped age structure बोल सकते हैं हम, ठीक है। ये क्या दर्शाता है, ये दर्श देखिए अब यहाँ पर प्री प्री रिप्रोडक्टिव जितने भी इंडिविजुअल्स है, एजेस है उस पॉपुलेशन में, वो बहुत ही कम है। रिप्रोडक्टिव जो अभी फ़िलहाल है उससे भी कम है, तो फिर कल को जाकर यही तो बनना है इसको, राइट। तो फिर तो यही है ना कि हाँ ये तो घट ही जाएगा, मतलब ये तो म-, ए, मतलब एक्सटिंक्ट की तरफ, right. This kind of you know the population is dying off, दिन ब दिन डिक्रीज हो ही जा रहा है, हो ही जा रहा है, राइट। तो इस तरीके से हम याद कर सकते हैं। अगर आपको ये कोई भी अगर झंझट ये मतलब वो नहीं करना है, फिर भी मैं बोलता हूँ वैसे आप लोगों को कि इकोलॉजी ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपको रिलेट करना होता है चीज़ों को, ठीक है। तब, तभी आपको एक क्रिस्टल क्लियर आपके कॉन्सेप्ट बिल्डअप हो सकता है। बट फिर भी अगर आपको लग रहा है कि हाँ कैसे कर सके ये, तो सिंपली आप इन दोनों को कंसिडर करिए, इन दोनों को देखिए पहले, ठीक है। ये वाले रिप्रोडक्टिव और प्री रिप्रोडक्टिव को देखो। अगर प्री रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव में से प्री रिप्रोडक्टिव मतलब ज़्यादा है तो ये आपका एक्सपांडिंग पॉपुलेशन। अगर प्री अगर pre reproductive and reproductive same है तो ये आपका स्टेबल पॉपुलेशन। अगर प्री रिप्रोडक्टिव आपके रिप्रोडक्टिव से कम है तो ये क्या हो गया, डिमिनाइजिंग पॉपुलेशन। अर्न शेप्ड और बेल शेप्ड और पिरामिड शेप्ड, ठीक है। तो this is your age structure और एज pyramids भी बोल सकते हैं हम, ओके ना। ये मतलब कंसेप्ट अगर आप क्लियर रखो तो कुछ भी तरीके से आए, राइट, चाहे चीज़ों को तोड़ कर मरोड़ कर आए, फिर भी आप you can answer, okay. तो इस तरीके से आपको क्लियर करना है कंसेप्ट, ओके। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा, एंड if नहीं आया तो please let me know in the comment section. And मिलते हैं हम आ, नई वीडियो के साथ, ठीक है, अगले आ, क्लास में।